नमस्कार, मैं Geetanjali Verma, assistant professor drawing and painting, S M M government girls college Bhilwara. आज के इस वीडियो में हम बी ए पार्ट थर्ड के थ्योरी पेपर में विश्व प्रसिद्ध चित्रकार लियोनार्डो दा विंची के बारे में अध्ययन करेंगे, जो कि चरम पुनरुत्थान के प्रमुख तीन कलाकारों में से एक रहे थे। इटालियन कला के चरम पुनरुत्थान काल के तीन प्रमुख कलाकार रहे लियोनार्डो दा विंची, माइकल एंजेलो और राफेल। इनमें सर्वाधिक प्रतिभाशाली व्यक्तित्व जो था वो लियोनार्डो दा विंची का था। उन्हें वंडर ऑफ द एज अर्थात युग का आश्चर्य भी कहा गया। वे एक स्थापत्यकार, मूर्तिकार, इंजीनियर, ड्राफ्टमैन, वैज्ञानिक, संगीतज्ञ आदि सभी की खूबियाँ रखते थे। और सबसे बड़ी बात यह थी कि वे इतना दक्ष, प्रवीण और पारंगत थे अपने हर काम में कि उनका किसी से मुकाबला नहीं किया जा सकता था। उनकी रुचियों और कार्यक्षेत्र की विविधता का अनुमान इसी से लगाया जा सकता है कि उन्होंने जिन अनेक कार्यों को आरंभ किया, उनमें से बहुत कम कार्यों को वे अपने जीवन काल में पूर्ण कर पाए। शरीर में रक्त के परिभ्रमण की खोज उन्होंने ही की थी। युद्ध हेतु शस्त्र गाड़ी का आविष्कार भी उन्होंने किया था। उन्होंने अनेक प्रकार के वायुयानों और हेलीकॉप्टरों की योजना बनाई थी तथा पनडुब्बी की भी परिकल्पना की थी, किंतु इनमें से वे किसी भी खोज को पूरा नहीं कर पाए। बहुत कम काम करने पर भी मिलान तथा फ्लोरेंस के अनेक कलाकारों ने उनका अनुकरण किया। उन्होंने कला को धार्मिक पक्षपात रहित स्तर पर उतारा तथा कलाकारों का सामाजिक स्तर बढ़ाया। उनकी दृष्टि में कलाकार व्यवसायी न होकर न्याय, सत्य आदि सामाजिक मूल्यों की प्रतिष्ठा करता है। यद्यपि उन्होंने धार्मिक चित्र बनाए, किंतु उन्होंने भौतिक जीवन से संबंधित चित्र भी बनाए। वैज्ञानिक विश्लेषण के पश्चात ही वे वस्तुओं की सुंदरता का चित्रण किया करते थे। चरम पुनरुत्थान काल की कला की शुरुआत लियोनार्डो के आगमन से ही मानी जाती है, क्योंकि उनके हाथों में आकर इटालियन कला, इतालवी कला परिपक्व होकर अपने चरमोत्कर्ष पर पहुँच चुकी थी। लियोनार्डो का जन्म फ्लोरेंस के विंसी नामक स्थान पर।
चौदह सौ बावन में, क्यों हालाँकि तिथि के बारे में जो विद्वानों में मतभेद रहा है, कुछ ने इनका जन्म पंद्रह अप्रैल का माना है और कुछ ने चौदह अप्रैल का माना है। लियोनार्दो के जन्म को लेकर इतिहासकारों में विवाद रहा है। कुछ विद्वान उन्हें फ्लोरेंस का बताते हैं तथा कुछ एंचाइनो का मानते हैं। एंचाइनो विंसी कस्बे से कुछ ही दूर है। लियोनार्दो फ्लोरेंस के वकील सर पियरे के अवैध पुत्र थे तथा इतिहासकार वसारी के अनुसार बालक बाल्यकाल से ही होनहार थे। उनकी प्रारंभिक शिक्षा दीक्षा वेरोचियो की चित्रशाला में शुरू हुई। कालांतर में वे चित्रकारी में अपने गुरु से भी आगे बढ़ गए, जैसे जियोतो सिमाबू विसारी से। लियोनार्दो की विलक्षण प्रतिभा से गुरु वेरोचियो दंग रह गए। कहा जाता है कि लियोनार्दो ने उनके गुरु के साथ एक बपतिस्मा के चित्र में बाएँ ओर का देवदूत चित्र किया था, चित्रित किया था तो वेरोचियो ने चित्रांकन करना छोड़ दिया तथा केवल मूर्तिकला में ही मग्न रहने लगे। यह उदाहरण उनकी पारंगतता का है। वे चौदह सौ बहत्तर में चित्रकारों के संघ के सदस्य बन गए। चौदह सौ तिहत्तर में फ्लोरेंस यूफिजी में एक दृश्य चित्र बनाया। इस दृश्य चित्र में पृथ्वी की रचना में उनकी रुचि का पता चलता है। वस्त्रों की सिकुड़नों को नवीन ढंग से प्रस्तुत करने के संबंध में उनके अनेक प्रयोग हुआ करते थे। म्यूनिख की मैडोना चित्र में उन्होंने तैल चित्रण तकनीक संबंधी अनेक प्रयोग किया है, नवीन प्रयोग किया। इसमें दानेदार धरातल के पात्र पर ओस की बूंदें चित्रित की हैं, जिन्होंने इस, उनके इस चित्र ने उनके समकालीन कलाकारों को आश्चर्य में डाल दिया था। चौदह सौ चौहत्तर में उन्होंने एक व्यक्ति चित्र अंकित किया जिसमें हाथ भी दर्शाए गए हैं। वेरोचियो भी हाथों में फूल लिए एक महिला को इसी तरह चित्रित कर चुके थे। इसी परंपरा में लियोनार्दो ने मोनालिसा नामक विश्व प्रसिद्ध चित्र अंकित किया। चौदह सौ इक्यासी के लगभग उनकी पर्याप्त ख्याति हुई। उन्हें फ्लोरेंस के निकट ईसाई संतों के मठ में राज्याधिकारियों द्वारा राजा की वंदना अडोरेशन ऑफ द किंग्स विषय के चित्रण हेतु आमंत्रित किया गया। इस चित्र में वे सभी विशेषताएँ मिलती हैं जो कि पंद्रहवीं सदी के अंत में कला का लक्ष्य बन चुकी थी। चित्र का संयोजन ठोस है, गहराई भी है, गति भी है। यह चित्र पूर्ण नहीं हो पाया, यद्यपि इसके संबंधित अनेक स्केच उन्होंने बनाए थे। 25 अप्रैल चौदह सौ तिरासी को लियोनार्दो मिलान पहुँचे। मिलान में ड्यूक को एक पत्र भेजा था, जिसमें एक सैनिक, एक इंजीनियर।
मूर्तिकार, चित्रकार, दरबारी, मस्खरे, नगर नियोजक आदि अनेक दृष्टियों से उन्होंने अपनी योग्यता का परिचय दिया था और ड्यूक के दरबार में नौकरी के लिए प्रार्थना की थी। मिलान पहुंचकर उन्होंने श्वेत कोट वाली महिला का चित्रांकन किया, जो कि श्वेत कोट वाले युवक ड्यूक की पत्नी थी। Madonna with the Infant Saint John and an Angel तथा वर्जिन ऑफ द रॉक्स शैलखंडों की राजकुमारी शीर्षक से उन्होंने दो चित्र अंकित किए। उनके संबंध में यह धारणा है कि उन्हें एक साथ आरंभ किया, किंतु वास्तव में पेरिस के लूव्र संग्रहालय वाला चित्र पहले पहले बनाया, क्योंकि इस चित्र में फ्लोरेंस की परंपरा शैली का अधिक प्रभाव है। नेशनल गैलरी लंदन वाला चित्र बाद में अंकित किया गया है। लियोनार्दो मिलान में चौदह सौ निन्यानवे तक रहे। वे ड्यूक के दरबार की विभूति रहे। वे ड्यूक के पिता की विशाल आकार की अश्वारोही प्रतिमा बनाना चाहते थे, किंतु वह कार्य पूर्ण न कर सके। अश्व की केवल मिट्टी की प्रतिमा ही बन पाई। इतना अवश्य है कि उन्होंने अनेक अश्व के अनेकों रेखा चित्र बनाए। मिलान में ही एक उपासना गृह में सांता मैरिया देला ग्रेजी उपासना गृह में उन्होंने ईसा का अंतिम भोज, द लास्ट सपर नामक चित्र आरंभ किया। लियोनार्दो धीरे धीरे काम करते थे और उन्होंने फ्रेस्को के स्थान पर तैल पद्धति में प्लास्टर की भित्ति पर कार्य करने का प्रयोग आरंभ किया। इन्हीं दोनों कारणों से यह चित्र स्वयं उनके सामने ही दीवार पर से उखड़ने लगा था। कुछ विद्वानों का मानना है कि दीवार गीली होने के कारण उसकी, उनकी यह विश्वविख्यात कृति अंशतः खराब हो गई। बाद में सुधार का प्रयास किया गया, किंतु उनकी मौलिक शालीनता पुनः न लौट सकी। बाद में रही सही कसर पूरी हो गई तब जब दीवार पर एक दरवाज़ा लगाया गया और अंत में नेपोलियन ईसाई ईसा और संतों की आकृतियों को अपनी गोली का लक्ष्य बनाते हुए अपने हाथ साफ करने लगे। बाद में किए गए जीर्णोद्धार भी सतत प्रयास के बावजूद असफल रहे। मौलिकता को लौटाने के स्थान पर चित्र उत्तरोत्तर विकृत होता गया। लियोनार्दो दा विंची के बारे में इस वीडियो में इतना ही। शेष भाग अगले वीडियो में हम जानेंगे। धन्यवाद।